नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10। आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस लाइव इंटरेक्शन में, जिसमें हम बात करने वाले हैं दसवीं कक्षा के हिंदी के विद्यार्थियों के लिए। और आज हम उनके लिए लेकर आए हैं पाठ सूरदास के पद। और जैसा कि आप सभी बच्चे जानते हैं कि सूरदास भक्तिकालीन साहित्य में उन्होंने कृष्ण भक्ति पर काफ़ी कुछ लिखा है और उनकी उन्हीं रचनाओं में से कुछ पद हम आज के इस सत्र में पढ़ने वाले हैं और इस पर आपको विस्तार से जानकारी देने वाली हैं हमारी विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। तो चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं डॉक्टर वंदना शर्मा। मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
थैंक यू, धन्यवाद।
और हम अपने सभी देखने वालों को बता दें कि मैम सहायक आचार्य हैं भाषा शिक्षा विभाग NCERT नई दिल्ली में। और आपके मन में बच्चों कोई भी प्रश्न आ रहा हो, अगर आप ज़्यादा कुछ जानना चाहते हैं सूरदास के पदों के बारे में या उनके बारे में कुछ जानना चाहते हैं, उनके जीवन परिचय के बारे में कुछ लेना चाहते हैं, तो आप बेझिझक हमसे जुड़ सकते हैं हमारे विभिन्न माध्यमों के द्वारा। आप हमें कॉल कर सकते हैं हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है dth.class10@ciet.nic.in। और आप इन माध्यमों से हमसे जुड़िए। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में आप हमसे जुड़ें, सभी अपनी बातों के साथ, अपने प्रश्नों के साथ, ताकि आपके प्रश्नों का हल और जवाब हमारी विशेषज्ञ आप सभी को दें। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं आज के इस सत्र। मैम के पास जाएंगे हम। मैम, जैसे हमने बताया कि हम सूरदास के पदों के बारे में जानकारी लेने वाले हैं। चार पद हम आज के इस सत्र में पढ़ने वाले हैं बच्चों। तो मैम, सबसे पहले हम शुरुआत करना चाहेंगे इस सत्र की सूरदास जी के संक्षिप्त जीवन परिचय से। मैम।
जी जी बिल्कुल। सूरदास जी भक्तिकालीन साहित्य के जाने माने कवि माने जाते हैं। इन्होंने कृष्ण भक्ति से संबंधित पद लिखे और इन्होंने कृष्ण के प्रति जो उनकी अनन्य भक्ति थी उसको उद्घाटित करने का प्रयास किया। सूरदास जी का जन्म माना जाता है कि दिल्ली के आसपास सिही नामक स्थान पर हुआ और इनके जन्म के संबंध में अलग अलग मान्यताएं हैं। इन्होंने सूरसागर, सूरसारावली और साहित्य लहरी नामक ग्रंथों की रचना की। आज हम जो कक्षा दस में क्षितिज भाग दो में से पढ़ेंगे वह सूरदास के पद हैं और इसके माध्यम से हम पढ़ेंगे कि किस प्रकार जब श्री कृष्ण गोकुल से मथुरा चले गए थे और गोपियों की जो उनकी विरह में स्थिति थी उसका किस प्रकार सूरदास जी ने वर्णन किया है, किस प्रकार श्री कृष्ण ने जो उद्धव था, जो उनका सखा था, उनको गोपियों को समझाने हेतु भेजा कि आप योग का मार्ग अपनाइए, आप मेरे प्रेम में न पड़कर योग का मार्ग अपनाइए ताकि आपका उद्धार हो। लेकिन जो गोपियां हैं उन्होंने इसका कटाक्ष किया और उद्धव को उल्हाने दिए, उसको व्यंग्य दिए, ताकि वह उनको ज्ञान का उपदेश ना देकर श्री कृष्ण की भक्ति में निरत रहने का मार्ग प्रदान करे।
जी।
तो आइए हम आज का सत्र शुरू करते हैं और पाठ की ओर बढ़ते हैं। इसके अंतर्गत चार पद है। प्रथम पद है, उधो तुम हो अति बड़भागी, अपरस रहत स्नेह तगाते, नाहिन मन अनुरागी। पुरैनी पात रहत जल भीतर, तारस देह न दागी। जो जल माह तेल की गागरी, बूंद न ताके लागी। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। सूरदास अबला हम भोरी, गुर चाटे जो पागी। उद्धव को गोपियां कह रही है कि हे उद्धव, तुम बहुत भाग्यशाली हो, बड़भागी अर्थात भाग्यशाली। अपरस वह उन पे व्यंग्य कर रही है। अपरस रहत स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी। यद्यपि तुम श्री कृष्ण के पास रहे, फिर भी तुम्हारा मन उनके प्रेम में नहीं पड़ा। अनुरागी अर्थात उनके प्रेम में नहीं पड़ा। पुरैनी पात रहत जल भीतर, तारस देह न तागी। पुरनी यानी कमल का पत्ता, रहत जल भीतर, जल के भीतर रहता है, तारस देह न दागी, फिर भी वह जल के दाग उस पे नहीं लगते हैं। उसी प्रकार तुम्हारी स्थिति है। जो जल माह तेल की गागरी, बूंद न ता, ताके लागी। और तुम्हारी दूसरी स्थिति इस प्रकार है, जिस प्रकार तेल की जो मटकी होती है वो जल के भीतर गिर जाती है, फिर भी जल की बूंदें उस पर टिकती नहीं है। प्रीति नदी में पाँव न बोरियो, दृष्टि न रूप परागी। और तुमने प्रीति नदी यानी प्रेम रूपी नदी में अपना पाँव नहीं डाला है। दृष्टि ने रूप परागी, और तुम्हारी दृष्टि उनके प्रेम की ओर नहीं गई है। सूरदास अबला हम बोरी, गुर चाटी जो पागी। सूरदास जी गोपियों के माध्यम से कहना चाह रहे हैं कि हम तो अबला नारियां हैं, हम तो अबला स्त्रियां हैं, हम क्या भोली भाली गोपियां हैं, हम तो श्री कृष्ण के प्रेम में उसी प्रकार चिपक गई हैं जिस प्रकार गुड़ और चींटी आपस में चिपक जाते हैं और एक दूसरे से विलग नहीं होते हैं, उसी प्रकार हमारी भी वही स्थिति हो गई है। अगला पद, इसके अंतर्गत गोपियां कहना चाह रही है कि हमारे अंदर जो प्रेम की बात है श्री कृष्ण के प्रति, वो हमारे मन के भीतर ही रह गई है और हम उसको अभिव्यक्त नहीं कर पा रहे हैं।
हम्म।
मन की मन ही माज रही, कहिए जाई कौन पे ऊधो, ना ही परत कही। अवधि आधार आस आवन की, तन मन बिथा सही।
अब इन जोग संदेशनी सुनी सुनी बिरही ने बिरह दही, चाहती हुती गुहारी जीत ही ते उतते धार बही, सूरदास अब धीर धरई क्यों मर्यादा न लही। इसके अंतर्गत उद्धव को गोपियां कहती है कि हे उद्धव, हमारे मन की बात तो हमारे मन के भीतर ही रह गई। कहिए जाए कौन पे ऊधो ना ही परत कही। हम किसे कहें हे उद्धव, हम हमारे मन की बात किसे कहें, ये हमसे नहीं कही जा रही है। अवधि आधार आस आवन की तन मन बीथा सही। अवधि यानी लंबा समय, आधार आस आवन की, उनकी आस में, आने की आस में काफ़ी समय लग गया, निकल गया। तन मन बीता सही, और हमारा शरीर इस प्रकार उनकी आस में हमारा शरीर बहुत सारे कष्टों को सहते हुए भी सारा समय निकाल दिया, फिर भी श्री कृष्ण नहीं आए। अब इन जोग संदेश नि सुनी सुनी बिरहनी बिरह दही, और हम अब क्या कर रहे हैं, वो हमें योग का संदेश दे रहे हैं, और इस संदेश को सुनकर हमारी स्थिति क्या हो गई है, बिरहनी बिरह दही, हमारा शरीर विरह के अंतर जल रहा है। चाहती होती गुहारी जीते ते उतते धार बही। हम क्या चाहती है, हम चाहती है उनकी ओर जाना, उनके प्रेम में जाना, लेकिन उतते धार बही, और उधर से कौन सी धारा बहती है, उधर से योग की धारा बह रही है। सूरदास अब धीर धरई क्यों मर्यादा न लही। सूरदास जी गोपियों के माध्यम से कहना चाह रहे हैं कि अब हम धैर्य धारण क्यों करें, अब हमें हम मर्यादा का पालन नहीं कर सकते। कौन सी मर्यादा? बोलने की मर्यादा की। अब हम बोलने की मर्यादा को लांघ रहे, क्योंकि अब हमसे धैर्य धारण नहीं किया जा सकता। अगला पद, इस पद के अंतर्गत सूरदास जी ने गोपियों की जो अनन्य प्रेम की पराकाष्ठा है उसको दर्शाने का प्रयास किया है। देखिए, हमारे हरि हारिल की लकड़ी, मन क्रम वचन नंद नंदन उर, यह दृढ़ करी पकरी। जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी, कान कान जकरी। सुनत जोग लागत है ऐसो, जू करुई ककरी। सूत्यो ब्याही हमको ले आए, देख सुनी न करी। ये तो सूर तिनहि ले सोपो, जिनके मन चक्री। गोपियां कह रही है कि हमारे हरि अर्थात श्री कृष्ण क्या है, हारिल की लकड़ी। जिस प्रकार हारिल पक्षी होता है वो लकड़ी को दृढ़तापूर्वक अपने पंजे में लेता है, उसी प्रकार हमने श्री कृष्ण को क्या किया है, मन क्रम वचन से नंद नंदन अर्थात श्री कृष्ण के पुत्र को उर अर्थात हृदय में बसा लिया है। यह दृढ़ करी पकड़ी, और दृढ़ता पूर्वक हमने उनको पकड़ लिया है। जागत सोवत स्वप्न दिवस निसी, कान कान जकरी। और जागते हुए सोते हुए स्वप्न में सपने में दिवस दिन में निशी रात में कान कान जकरी, हमारा मन निरंतर कान कान यानी कृष्ण कृष्ण की रट लगाए हुए रहता है।
सुनत जोग लागत है ऐसो जो करुई ककरी। हमने तो ऐसा सुना है कि योग किस प्रकार लगता है, जिस प्रकार कड़वी ककड़ी लगती है उसी प्रकार का ये लगता है। सू तो ब्याई हमको ले आए देख सुनी न करी। और तुम हमें इस बात का उपदेश दे रहे हो जिसके बारे में हमने कभी सुना भी नहीं है और देखा भी नहीं है। यह तो सूर तिनही ले सोपो जिनके मन चक्री। हे सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कहती है उद्धव को, ये तो तुम उनको सौंपो जिनके मन चक्री है, अर्थात जिनके मन अस्थिर और चंचल है। हमारा मन तो क्या है, श्री कृष्ण में निरंतर लगा हुआ रहता है। अगला पद, हरि है राजनीति पड़ी आए, समुझी बात कहत मधुकर जो, समाचार कछु पाए, एक अति चतुर हुते पहले ही, अरु करी नेह दिखाए, जाने बुद्धि बड़ी जुवतिन को, जोग संदेश पठाए, भले लोग आगे के सखीरी, परहित डोलत धाये, वे अपने मन फेरी पाइए, जे है चलत चुराए, ते क्यों नीति करत आपुंजे, और नी नीति छुड़ाए, राजधर्म सब भू भय सूर जह, प्रजा न जाए सताए। अब क्या हुआ, श्री कृष्ण मथुरा चले गए और अब गोपियां कह रही है उद्धव को कि हरि अर्थात श्री कृष्ण बड़े चतुर हो गए, उन्होंने राजनीति का ज्ञान कर लिया है या राजनीति पढ़ ली है। समुझी बात मधुकर सो, गोपियों को वो कहती है कि सखियां तुमने मधुकर की बात सुनी है, समाचार कुछ पाए, वो जो समाचार लाए हैं तुमने कुछ सुना है। एक अति चतुर होते पहले ही, एक तो वो पहले से ही चतुर थे, अरु करी नेह दिखाए, और और बाद में उन्होंने क्या किया, अपने पे प्रेम दिखाया, नेह यानी प्रेम, जानी बुद्धि बड़ी जुवतिन को जोग संदेश पढ़ाए, कि अब उनकी बड़ी हुई बुद्धि का परिचय किस प्रकार मिल रहा है कि अब वो हम एक तो हमें छोड़कर चले गए और दूसरी तरफ वो हमें योग का संदेश दे रहे हैं। भले लोग आगे के सखीरी परहित डोलत धाये, कि हे सखी पहले के लोग अच्छे थे कि वो दूसरों के हित के लिए कार्य करते थे। वे अपने मन फेरी पाइए जे है चलत चुराए, कि वे अब क्या किया उन्होंने, अब वो हमने अपना मन फेर लिया है क्योंकि वो दूसरों के मन चुराते हुए फिरते हैं। ते क्यों नीति करु आपुंजे और रीति छुड़ाए। तो जो व्यक्ति दूसरों को अच्छी नीति से हटाकर बुरी नीति की ओर ले जाता है तो हम क्यों उनके साथ नीति करें। ये गोपियों का जो श्री कृष्ण के प्रति रोष था, श्री कृष्ण के प्रति जो गुस्सा था, इसमें इसकी अभिव्यक्ति हुई है। राज धर्म सब गए भूर, सूर जह प्रजा न जाए सताए। गोपियां कहती है कि राजधर्म वही होता है एक राजा का जहाँ क्या है प्रजा सुख समृद्धि से रहे, जहाँ की प्रजा को सताया न जाए। इसीलिए हे उद्धव, श्री कृष्ण बड़े कुटिल हो गए हैं और वह कहाँ चले गए, वो मथुरा जाकर हम सबको उन्होंने बिसरा दिया और हमें इसके बदले में वह योग का संदेश देना चाह रहे हैं। इसी प्रकार इसमें जो गोपियों के माध्यम से जो उपालंब की भावना थी उद्धव के प्रति, उसकी अभिव्यक्ति हुई है। और गोपियों का जो श्री कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम है, उनको ये जो योग है वह सब अरुचिकर है, उनको किसी भी प्रकार का बाहरी चीज़ों से मोह नहीं है, वो सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण की होना चाहती है।
जी, तो मैम ये तो बात हुई इन पदों की जो सूरदास जी ने लिखे। यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे, आपने बहुत ही अच्छे से इसकी व्याख्या की कि सूरदास जी इन पदों के द्वारा, इनके माध्यम से क्या कहना चाहते हैं।
सूरदास जी श्री कृष्ण के अनन्य उपासक थे और उनकी जो भ्रमर गीत सार प्रसंग है जो सूर सागर से लिया गया है, उसके माध्यम से मैंने जो पहले भी बताया है कि जब श्री कृष्ण मथुरा चले गए थे और गोपियां वहाँ गोकुल में अकेली रह गई थी, तो श्री कृष्ण ने अपने सखा को उद्धव को भेजा गोपियों को समझाने के लिए।
हम्म।
तो जो गोपियां हैं जो श्री कृष्ण उद्धव उनको योग का संदेश देते हैं, तो गोपियां उन पे क्रोधित हो जाती है और कहती है कि हम हमें तो हमारे श्री कृष्ण ही सर्वप्रिय है, हमें इस योग की ज़रूरत नहीं है। इस प्रकार सूरदास जी ने जो कृष्ण के प्रति अनन्य भक्ति थी वो इन पदों के माध्यम से दर्शाने का प्रयास किया है।
जी मैम, यहाँ पर तो उन्होंने उनकी अनन्य भक्ति दिखाने की प्रयास किया है। यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे कि गोपियों की कृष्ण के प्रति जो भक्ति थी, किस प्रकार की भक्ति थी? हालांकि हमें यहाँ पर पता चला कि उनमें प्रगाढ़ प्रेम ज़रूर था, पर हम भक्ति के बारे में आपसे जानना चाहेंगे।
भक्ति उनकी अनन्य एकनिष्ठ प्रेम की भक्ति थी उनकी श्री कृष्ण के प्रति।
हम्म।
वो श्री कृष्ण के अलावा किसी की भी ओर देखना पसंद नहीं करती थी, क्योंकि जो भी श्री कृष्ण के उनके साथ जो प्रसंग हुए वो उनको अपना सर्वप्रिय और सर्व सर्वश्रेष्ठ उन्हीं को मानती थी।
जी, तो ये तो कुछ प्रश्न रहे जो मेरी तरफ से रहे मैम, और आपके पास भी कुछ ना कुछ प्रश्न होंगे या कुछ बातें होंगी जो आप हमारे सभी विद्यार्थियों के साथ साझा करना चाहेंगी, तो आप कृपया उन्हें साझा करें मैम, या उनसे पूछें।
जी। जी, हमारे इस पाठ के साथ अभ्यास प्रश्न जुड़े हुए हैं जो विद्यार्थियों के लिए परीक्षा उपयोगी है, तो हम उनकी ओर ध्यान आकर्षित करना चाहेंगे।
हम्म।
गोपियों द्वारा उद्धव को भाग्यवान कहने में क्या व्यंग्य निहित है? जब गोपियाँ जब गोपियाँ उद्धव को कहती है उद्धव तुम हो अति बड़भागी, तो वो उनको भाग्यवान ना कहकर भाग्यहीन कहती है कि तुम यद्यपि श्री कृष्ण के पास रहे फिर भी उनका प्रेम नहीं प्राप्त कर पाए, यही उसमें व्यंग्य निहित है। अगला प्रश्न, उद्धव के व्यवहार की तुलना किस किस से की गई है? जैसा कि पहले पद में बताया गया है, उद्धव के व्यवहार की तुलना कमल के पत्ते से की गई है और दूसरा जो तेल का घड़ा होता है उससे की गई है।
कि वह उसमें रहने पर भी उनका कोई असर नहीं पड़ता। गोपियों ने किन किन उदाहरणों के माध्यम से उद्धव को उल्हाने दिए हैं? गोपियों ने उल्हाने दिए हैं कि जिस प्रकार कमल का पत्ता जल के भीतर रहने पर भी उसके जल के दाग नहीं लगते। दूसरा, जब मिट्टी का घड़ा सॉरी तेल का जो घड़ा है वो उसके भीतर गिर जाता है पानी में, तो पानी की बूंदें उस पर नहीं टिकती। इसी प्रकार प्रेम रूपी नदी में तुमने कभी पांव नहीं डाला। इस प्रकार उन्होंने उल्हाने दिए हैं। अगला प्रश्न, उद्धव द्वारा दिए गए योग के संदेश ने गोपियों की विरह अग्नि में घी का काम कैसे किया? क्योंकि जब ज्ञान का संदेश देकर गोपियों की विरह अग्नि में उद्धव ने घी का काम किया। मर्यादा न लही के माध्यम से कौन सी मर्यादा न रहने की बात कही गई है? जब गोपियां कहती है कि अब हम धैर्य धारण नहीं कर सकते, तो अब मर्यादा न लही, यानी जो बोलने की मर्यादा होती है जो उससे हम नियंत्रण से बाहर आ रही है। अब श्री कृष्ण छोड़कर चले गए तो हम ये मर्यादा तोड़ने के लिए तैयार हो जाएंगे। अगला प्रश्न, गोपियों ने उद्धव से योग की शिक्षा कैसे लोगों को देने की बात कही है? गोपियां योग की शिक्षा उन्हीं लोगों को देने की बात करती हैं जिनके मन चक्री अर्थात चंचल और अस्थिर है। गोपियां कहती है कि जिनके मन चंचल और अस्थिर है उनको ही योग की शिक्षा दी जा सकती है। हम हमारा तो श्री कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम है, इसीलिए हमें इसकी आवश्यकता नहीं है। प्रस्तुत पदों के आधार पर यो, गोपियों का योग साधना के प्रति दृष्टिकोण व्यक्त कीजिए। गोपियां चूंकि सगुण भक्ति की उपासक थी, इसीलिए वह क्या करती है, वह योग साधना का विरोध करती है, इसको नीरस बताती है और इसको किसी भी काम का नहीं बताती। गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? गोपियों के अनुसार एक राजा का धर्म होना चाहिए कि उसमें उसकी प्रजा सुखी रहे या प्रजा समृद्धिशाली रहे। गोपियों को कृष्ण में ऐसे कौन-कौन से परिवर्तन दिखाई दिए जिसके कारण वे अपना मन वापस लेने की बात कहती है? गोपियों को जब श्री कृष्ण मथुरा चले गए तो वह बड़े राजनीतिज्ञ हो गए, बड़े कुटिल हो गए और बड़े स्वार्थी हो गए, ऐसा गोपियों को लगा। तो गोपियों ने कहा कि वह बड़े चतुर हो गए हैं और उन्होंने ग्रंथों को पढ़ लिया, इसीलिए उनका ध्यान हमारे ऊपर नहीं है, इसीलिए उन्होंने अपना मन वापस लेने की बात कही। गोपियों ने अपने वाक चातुर्य के आधार पर ज्ञानी उद्धव को परास्त कर दिया। उनके वाक चातुर्य की विशेषताएं लिखिए। गोपियां वाक चातुर्य थी, बोलने में चतुर थी, तर्कात्मक क्षमता अच्छी थी उनकी, तर्क वितर्क कर सकती थी और तर्क के आधार पर वह उद्धव को परास्त कर सकती थी या उद्धव को उन्होंने परास्त कर दिया और उद्धव को निरुत्तर कर दिया। संकलित पदों को ध्यान में रखते हुए सूर के भ्रमर गीत की मुख्य विशेषताएं बताइए। इन पदों की में भ्रमर गीत की मुख्य विशेषता है कि भ्रमर गीत में संगीतात्मकता है, व्यंग्यात्मकता है और तार्किकता है और साथ ही सगुण भक्ति के बारे में बताया गया है। गोपियों ने उद्धव के सामने तरह तरह के तर्क दिए। आप अपनी कल्पना से तर्क दीजिए, आप अपनी कल्पना से कुछ भी तर्कों का प्रयोग कर सकते हैं। उद्धव ज्ञानी थे, नीति की बातें जानते थे। गोपियों के पास ऐसी कौन सी शक्ति थी जो उनके वाक चातुर्य में मुखरित हो उठी? गोपियों के पास श्री कृष्ण के प्रेम से संबंधित शक्ति थी जिससे उनका वाक चातुर्य मुखरित हो उठा। चूँकि गोपियां श्री कृष्ण का की उपासक थी और वह उनके प्रेम में लीन थी, तो श्री कृष्ण और उनके मध्य जो भी संवाद था वो वाक चातुर्यता उनकी और अत्यधिक बढ़ गई, क्योंकि उन्हें श्री कृष्ण पे पूरा भरोसा था। गोपियों ने यह क्यों कहा कि अब हरि कि हरि अब राजनीति पड़ी आए? गोपियों ने व्यंग्यात्मक रूप से कहा कि हरि अर्थात श्री कृष्ण ने अब राजनीति का ज्ञान कर लिया है, अब वह हमारी ओर ध्यान नहीं दे रहे और हमें किसका संदेशा भिजवा रहे हैं? हमें योग का संदेशा भिजवा रहे जो हमें कतई स्वीकार्य नहीं है। इसीलिए गोपियों ने कहा कि हरि ने अब राजनीति का ज्ञान कर लिया है और वो कुटिल हो गए हैं, वह चतुर हो गए हैं। इस प्रकार इन प्रश्नों का उत्तर है।
जी, तो ये तो बात हुई मैम इन प्रश्नों की, और अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि अगर हम बच्चों के, विद्यार्थियों के परिप्रेक्ष्य से देखें तो जब वो पदों की व्याख्या करें तो किन-किन बातों को ध्यान में रखकर व्याख्या करें जो उनकी व्याख्या और अच्छी हो मैम?
विद्यार्थियों को सबसे पहले ये ध्यान रखना चाहिए कि उस पद को एक बार नहीं, दो बार पढ़े, तीन बार पढ़े, साथ ही पुस्तक के साथ जो कठिन शब्दार्थ हैं उनको पढ़े और उनको पढ़ते हुए, उनका प्रयोग करते हुए वह अपनी व्याख्या को अच्छी बना सकते हैं। और अगर ये अगर उनको और समझ में नहीं आए तो वह उन शब्दार्थ का इस्तेमाल करते हुए उनको देख सकते हैं।
हम्म, मैम जाते जाते, क्योंकि अभी भी हमारे पास दो तीन मिनट का समय और है अपने सत्र के लिए, क्या कुछ ऐसी बातें हैं जो आप हमारे सभी विद्यार्थियों के साथ साझा करना चाहेंगे?
विद्यार्थियों के साथ मैं ये साझा करना चाहूँगी कि जो हिंदी साहित्य में जो सूरदास जी हैं उनके भ्रमर गीत सार में के साथ साथ वात्सल्य के पद भी आते हैं। जो कृष्ण का बालपन है, जो उनका बचपन है, उनमें उसको उनमें दिखाया गया है। तो जो सूरदास के द्वारा सूर सागर की रचना की गई वह बड़ी ही मनमोहक और बड़ी पठनीय है। इनको हम गुनगुना भी सकते हैं और गुनगुनाते हुए हम याद भी कर सकते हैं। तो ये विद्यार्थियों के लिए बहुत ही रुचिकर होगा। साथ ही पढ़ाने वाले अध्यापकों के लिए भी यह बहुत ही रुचिकर और आनंददायी हो सकता है।
जी, तो ये तो वो बातें रहीं जो आपको अपने मन मस्तिष्क में रखनी है जब आप ये सभी पद या फिर रचनाओं के बारे में पढ़ें। और अब समय है कि हम इस सत्र को यहीं पर समाप्त करें, लेकिन जाने से पहले हम अपनी विशेषज्ञ का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहेंगे। वंदना मैम, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आप स्टूडियो आए और आपने इतने अच्छे तरीके से ये पूरा पाठ हमारे सभी देखने वालों तक पहुंचाया।
धन्यवाद, धन्यवाद।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही हम ये अपने सभी देखने वालों से कहना चाहेंगे कि एक छोटे से ब्रेक पर जा रहे हैं हम। ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव इंटरेक्शन के साथ हाजिर होंगे जो कि नाइन्थ स्टैंडर्ड के सोशल साइंस के स्टूडेंट्स के लिए है और हमारा टॉपिक रहने वाला है क्लाइमेट। तो क्या कुछ खास जानकारी, विशेष जानकारी आपको दी जा रही है उसे आप ज़रूर सुनें। लेकिन अभी फ़िलहाल मुझे रेणु भट्ट को दे अनुमति। नमस्कार।